प्रादेशिक समाचार एकांश आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है UJJAIN Zile kee chithi। आलेख हेमेंद्र नाथ तिवारी, वाचन स्वर शेख महाजबीन अलमास। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने सोमवार को UJJAIN इंदौर के बीच दो मेमो ट्रेनों की शुरुआत की। उन्होंने रानी कमलापति स्टेशन से UJJAIN फतेहाबाद रेल लाइन का वर्चुअल शुभारंभ भी किया। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने पिछले दिनों UJJAIN प्रवास के दौरान महाकालेश्वर मंदिर परिसर विस्तार योजना स्थल का अवलोकन किया। बाद में उन्होंने मीडिया से चर्चा करते हुए कहा कि श्री महाकालेश्वर मंदिर परिसर विस्तार योजना कुल सात सौ तीस सौ करोड़ रुपए की है, जिसमें से तीन सौ अड़सठ करोड़ के निर्माण कार्य चल रहे हैं। सभी निर्माण कार्य महाशिवरात्रि के पहले पूरे कर लिए जाएं, इस आशय के निर्देश दे दिए हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि भारतीय संस्कृति एवं महाकाल से जुड़ी हुई कथाएं, परंपराएं, मान्यताएं आदि का अंकन इस पूरे परिसर में इस तरह से किया जाएगा जिससे तीर्थ यात्रियों को अलौकिक अनुभव प्राप्त हो। उन्होंने कहा कि त्रिवेणी संग्रहालय से महाकालेश्वर मंदिर तक व जाने वाले पाथवे पर 108 खंभे बनाए जा रहे हैं, जिनमें से प्रत्येक खंभे पर धार्मिक परंपरा, इतिहास से जुड़ी हुई कथाओं का उल्लेख होगा। अखिल भारतीय कालिदास समारोह का देव प्रबोधिनी एकादशी पर शुभारंभ हुआ। इस अवसर पर आयोजित राष्ट्रीय कालिदास चित्र एवं मूर्ति कला प्रदर्शनी 2021 के पुरस्कारों की घोषणा की गई है। समारोह के समापन अवसर पर अतिथियों द्वारा प्रत्येक पुरस्कृत कलाकारों को रुपए एक लाख का पुरस्कार, प्रमाण पत्र एवं प्रतीक चिन्ह प्रदान कर सम्मानित किया जाएगा। मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय शर्मा ने बताया कि नवजात शिशु मृत्यु दर में कमी लाना शासन का एक प्रमुख लक्ष्य है। इसी उद्देश्य से भारत सरकार के दिशा निर्देशानुसार राष्ट्रीय नवजात शिशु सप्ताह 15 से 21 नवंबर तक मनाया जा रहा है। इसका प्रमुख उद्देश्य संस्था एवं समुदाय में जागरूकता लाना एवं आशा कार्यकर्ताओं के माध्यम से सामान्य नवजात शिशु को आवश्यक देखभाल प्रदाय कर बीमार शिशुओं की पहचान कर उचित उपचार प्रदान किया जाना है, जिससे नवजात शिशु मृत्यु दर में कमी लाई जा सके। इसके लिए समुदाय एवं संस्था आधारित गतिविधियों के माध्यम से नवजात शिशु की देखभाल के बारे में जन समुदाय को जागरूक किया जा रहा है। कोविड टीकाकरण के दूसरे डोज के लिए जिले में महाअभियान चलाया गया। जिले में टीकाकरण के लिए 500 से अधिक टीकाकरण केंद्रों पर बड़ी संख्या में लोगों को कोविशील्ड एवं कोवैक्सीन का सेकेंड डोज लगाया गया। सांसद अनिल फिरोजिया, विधायक पारस जैन, कलेक्टर आशीष सिंह ने शहर के विभिन्न स्थानों पर पहुंचकर टीकाकरण का महत्व समझाया। कृषि उप संचालक आरपीएस नायक ने कहा कि UJJAIN जिले में रबी फसल के लिए खाद पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध है। उन्होंने बताया कि जिले में 910 मीट्रिक टन खाद का वितरण किया जा चुका है। चार मीट्रिक टन यूरिया जिले में अभी उपलब्ध है। पंद्रह नवंबर से जिले में सिंचाई के लिए विभिन्न जलाशयों की नहरें खोली जाएंगी। कलेक्टर आशीष सिंह ने समयावधि के पूर्व नहरों की साफ सफाई एवं मेंटेनेंस का कार्य पूर्ण करवाया। जिला कलेक्टर ने अधिकारियों से कहा कि नहरों का भी संचालन इस तरह से किया जाए जिससे किसानों को भी सिंचाई के लिए पर्याप्त पानी मिल सके। उन्होंने बताया कि रबी सिंचाई के लिए इस वर्ष उनतीस हजार नौ सौ अड़तालीस हेक्टेयर का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। जिला पंचायत की पहल पर UJJAIN जनपद का ग्राम डेडिया स्वच्छता के मामले में आदर्श ग्राम बनने जा रहा है। इसके लिए लोगों को कचरे के संग्रहण और उसे अलग अलग करने के बारे में समझाइश दी जा रही है। साथ ही साफ सफाई का महत्व भी बताया जा रहा है। जिला पंचायत के मुख्य कार्यपालन अधिकारी सुश्री अंकिता धाकरे ने बताया कि जिला पंचायत कार्यालय में बैठे बैठे कोई भी यह पता कर पाएगा कि घर घर कचरा वाहन द्वारा सभी घरों से कचरा उठाया जा चुका है। जिले में प्रदेश का स्थापना दिवस एक नवंबर को कालिदास अकादमी परिसर में समारोह पूर्वक मनाया गया। जिले के प्रभारी मंत्री एवं वित्त मंत्री जगदीश देवड़ा ने ध्वजारोहण कर उपस्थित जन समुदाय को प्रदेश के समग्र विकास का संकल्प दिलवाया। स्थापना दिवस पर आयोजित समारोह में रंगारंग सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित किए गए। प्रभारी मंत्री ने कार्यक्रम के अंत में सांस्कृतिक कार्यक्रम एवं भजन प्रस्तुत करने वाले सभी दलों को ग्यारह ग्यारह हजार रुपए का नकद पुरस्कार देने की घोषणा की। श्री महाकालेश्वर मंदिर प्रबंध समिति एवं इंदौर की संस्था बालाजी सेवार्थ इंदौर अग्रवाल फाउंडेशन के मध्य आपसी सहमति से मंदिर प्रबंध समिति के स्वामित्व व आधिपत्य की भूमि पर अन्न क्षेत्र का निर्माण कार्य किया जा रहा है। निर्माण कार्य पूर्ण होने के पश्चात व अन्न क्षेत्र भवन की स्थापना के बाद भोजन प्रसाद बनाने एवं वितरण करने, संचालन, देखरेख व संपत्ति की पूर्ण सुरक्षा व्यवस्था की जिम्मेदारी मंदिर प्रबंध समिति संभालेगी। UJJAIN जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।